नमस्कार आप देखरें जी पंजाब भनेना ही माचल मैं हूँ आपके साथ शमिच चौधरी फ्रांस की राश्ट्रपती फ्रांसवा उलांच भारत में हैं आपको राश्ट्रपती भवन की तस्वीरे दिखा रहे हैं दिल्ली से इसी दी तस्वीरे हैं प्रधान मंत्री मोधी के साथ हैं फ्रांस के राश्ट्रपती फ्रांस पाउलांच और तमाम गणमाने लोगों से वो मुलाकात कर रहे हैं आपको इस कतार में नजर आ रहे हैं मंत्री और दिल्ली के एलजी भी सेना प्रमुक भी नजर आ रह बाज़ भी है एमएस जीतेंद्र सिंग्ग हैं। तमाम गणमाने लोग वहां पर मवाचूद है और फ्रांस के राष्टरपती फ्राश्टरपती भवन की यह तस्वीर हैं आपको प्रणा मुखरजी राष्टरपती प्रणा मुखरजी भी नजर आ रहे हैं। और पहले फ्रांस वाउलान ने भारती दल के साथ जो है हाथ में लाया उनके साथ उनका अभिबादन स्विकार किया फिर प्रधान मंत्री मोधी जो है उन्होंने भी जो फ्रांस के लोग आये फ्रांस का प्रतिनिदी मंडल आया है उनका अभिबादन स्विकार किया प्रधान झाल पुर्त लें ह ले लेखल, ले क्षचिस कि अ कützen पूर गट पिए मोट आते का isð रेरहो चासेत का उश ergimana मालλάudऴान में अगिश्ष ज flex लो भूक से जह चाल के पंस वोछ हम के बस्ष crad किने कम घर लो фильм पू Trop प्रें को पुरहाई नहां हो ताँ ओ较 एकि कि दो इन्हां हुएली, पुरिष्भाध चौिपरे के ने लिन्हागे कर दिन्हा दको, तूसी कि जा। भूरे लगएले ने का ली याहा है अलीज झालीज एका अली अलीज कि एन्पे कि लूर दो शैने के लव बानाएंग उताई यह औरव नुजम्ट ए मंगासी टृए बाद्ट को एक उन्य थरत्स यार धूंसे हैं उन्हें विक्राओो Χो एक करें न कर रहे हैं और इससे पहले आपको अपकि विस्कीन पारी तरंट क्या रहे हैं तस्वीरें जब राजखाट गए थे फ्रांस के राश्ट्रपती फ्रांस पाउलांद उनकी साथ जो है फ्रांसिसी जो प्रतिनिदी मंडल है वो भी मौचूद जहा राजखाट पर इन्होंने श्रधांच ली थी और उसके बाद अब आपको राश्ट्रपती भवन की तस्मीरें दिखा रहे हैं जो उन्होंने फ्रांसिसी भाशा में जो अपनी बात कही उसका यहां पर ट्रांसलेशन ये प्रतिनिदी दे रही हैं झेल प्रतिन टारे शीनिद परे रही हैं लग्गे सांब की बिच्त क्रेक्न पर रहाँ कि वlegen अपने बाला आ कि तंस he schawn, झाल फडिर्डायों को और दे असus़ उती आडीज़ 문 झाल का हाई. कि अर्छितक, म dau yang बता के जार झाल कम बालस के एहा गएूर्स मोधजए मोधझे, वेधल झालस मोधझेत उत्व एहा क्यों कि अकोड्र werden दो क्रावीक gegen debate. Thank you very much. प्राइब निज रिजरों रिए निजसे जिए प्राइब निए में तरौ इसे लिए में और जह गिए जी जिएारेभिए इसका प्रादिखा निएम प्रफ टेस्टेवारा इनिए प्राइय प्राइब रर्तामниц अरियरीकारीग काश्या घ्रीजसी लिए्टि हैं And therefore, the decision that was taken to extend the period of emergency in France so that we can take all the necessary measures. We will always protect the values for which France stands. Mr. President, you can come here. Thank you, sir. Thank you. So, France's situation has been discussed in France. France's circumstances, which has been sent to France as a result. And in France, France's situation has discussed. You can see it in France as a result. France's people with France, France's people with removal. गणमाने लोगों के साथ जो है मुलाकात की इसके लावा ये आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं जब राजखाट पहुंचे थे उन्होंने महात्मा गांधी को श्रधांचली दी और इस तौरान उनके साथ प्रकाश जावडेकर भी आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं और अब से कुछ देर पहले ही वो राष्ट्रपती भवन में थे जहां पर उन्होंने तमाम भारत के गणमाने लोगों के साथ उनका अभिभादन स्वीकार किया और ये कुछ देर पहले की तस्वीरे जब फ्रांसवा उलांद राजखाट पर थे उन्होंने महात्मा गांधी को श्रधांच लीती हमने के दोशियों और आतंकी संगटनों के खिलाब सक्त कारवाई की बांग की थी दावोस में वर्ल एकानोमिक फॉरम से लोट पे वक्त शरीप ने का कि भारत से मिले सबूतों की जाच की जा रही है हम आरोपियों को कानून के दायरे में जरूर लाएंगे शरीप ने का कि हमने एक स्पेशल इंवेस्टिगेशन टीम बनाई है यह टीम भारत जाएगी और वहां से और सबूत उटाएगी आतंकवाद के खिलाब हमारी लडाई चारी रहेगी और नवास ने कहा कि मैंने नरेंट्र बोती से बात की है और उन्होंने भरोसा दिलाया कि दोशियों के खिलाब कारवाई में उनकी हर संभव मदद की जाएगी हम सही रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं उमीद है कि दोशियों को सदा दिलाई चाह सकेगी शरीफ ने पहली बार ये भी स्विकारा की भारत ने पुक्ता और एक्शन लेने लाइक इन्फॉमिशन दी है पठान कोट के दोशियों पर कारवाई करेगा पाकिस्तान और ये जो बदला हुआ सुर है नवास शरीफ का ये तब सामने आया है जब उबामा ने कहा कि पठान कोट हमले के दोशियों पर कारवाई की जाए तो ये उबामा की जेताफन जिसका रंग कुछ इस तरीके से देखने को मिला कि नवास शरीफ के सुर बदल गए उन्होंने कहा कि भारत की तरफ से हमें पुखता सबूत दिये गए हैं भारत की तरफ से जिन पर हम आगे बढ़ेंगे और SIT हमने पहले सी बना रखी है कड़ी कारवाई करेंगे और अब पंजाब की बात खडूर साहिब उपचुनाव के लिए अकाली उमीद्वार रविंदर सिंग ब्रह्मपुरा आज नमांकन भरेंगे उप मुख्यमंत्री सुबीर बादल भी उनके साथ यहां पर नमांकन पत्र भरते वक्त मौजूद रह सकते हैं ये जानकारी बल रही है खडूर साहिब उपचुनाव का ये रन है अकाली दल के उमीद्वार है रविंदर सिंग ब्रहमपुरा राजन गुसाई हमारे सायोगी खडूर साहिब से हमारे साथ फोन लाइन पर है राजन आज अकाली दल की तरफ से नामांकन दाखिल कर दिया जाएगा लेकिन कॉंगरिस की तरफ से ये मौका कब आएगा जी बिलकुँ शमित आज अगर बात की जाए तो शुर्पनी अकाली दल के जो उमीदवार है खडूर साथ उक्चुनाब के लिए वो अपना नामंकन पत्राज दाटी कर रही है और बताया जा रहा है कि उकमुक मंतरी सुकबीर सिंग बादल के अलावा और बी जो सीनियर अकाली लीडर्शिप वो भी यहां पर पहुंचे लिए और अगर बात की जा है कॉंग्रेस पार्टी की कॉंग्रेस पार्टी अभी तक अपने उमीदवार का नाम की घोशना नहीं कर पाई है और अगर रमगी सिंस्थिक्ति के नाम पर चर्चा हो रही है लेकिन जंगरस पार्टी अभी तक अनाम को खुलासा नहीं करते हैंद ah में लेकिन यह नमाँकन भळा जारा रहा बतारें कि तमाम बड़े नेता यहां पर पह económ against तो ये शक्ती प्रदर्शन रहेगा आज इस रोवनीय काली तल कर जी राजन जी बिलकुश यहां पर शक्ती प्रदर्शन की होगा तो यह से यह जू जो सीड है उनकी तकसाली सीड है यहां पर काली दल का उमीदवार ही विजए होगा अब कि अभी तक भाई बलडीब सिंग जो है जो आम आभी पार्टी की और से लोकसभा का चुनाव यहां लड़ चुके हैं वो आजाद उमीदवार के रूप में यहां चुनाव मेदार में लेकिन अगर बात की जाए कॉंगरस की तो कॉंगरस की और से अभी तक कोई उमीदवार यहां अब नहीं उसारा गया चुनाव मेदार में तो श्रोमनिय अकाली दल अपना पूरा शक्ति जो है यहां पर जोंक रहा है जोन में फ़डूर साव हलका को बाटा गया और हर हलके की जो इंचार्ज बनाएं गया जिसने भी कैडमेट मुनिश्टर हैं मंत्री हैं विधा नेता शिरोमनिय अकाली दल की तरफ से वहां पर जूटेंगे शुक्रिया हमारे साथ जूटने के लिए राजनी को साइं आगे बढ़ने लुध्याना में आर्मी एरिया में देखे गए दो संदिक्दों का रहस से अफ़ी बरकरार है सुरक्षा के मद्दे नजर पूरे देश में सर्च ऑपरेशन लगातार चलाया जा रहा है और इस दौरान कई संदिक्दों की धर पकड़ भी हुई है हर और कड़ा पहरा है हराने जाने वाले पर नजर रखी जा रही है तलाशी हो रही है ये सब इसलिए क्योंकि 23 जनवरी को लुध्याना के ढोलेवाल मिलिटरी कैम्प के आसपास दो संदिक्द देखे गए थे जिनके बारे में अभी तक कुछ भी पता नहीं लग सका है खबर मिली थी कि रात के वक्त शक्की व्यक्तियों ने इस कैम्प में घुसने की कोशिश की लेकिन कोशिश नाकाम होने पर दोनों फरार हो गए वहीं दोनों संदिक्द मिलिटरी कैम्प में घुसने की कोशिश करने से पहले एक घर में घुसे थे लेकिन घरवालों के तो जिस से नाली बुर्णों फीस्यार कोणिकान हैं फुरी तो यह सब्सक्राइब दो संदीक्ड केली जीटैवी केंरें वेन》 ये इस गुजर्धिया ने उन्हाग लोग पुछ किस ये शक्की शक्स कहां से आये थे, कौन थे और आर्मी एरिया में घुसने काउन का क्या मकसर था, अभी तक कुछ पश नहीं हो सका है, फिलहाल सर्च अभियान जारी है और इन संदिक्धों को ढूंडने की कोशिश की जा रही है, लुध्याना से नवीन शर्मा के साथ बिरो र पॉट जी मीडिया तबियत ठीक नहीं होने की वज़ा से इस बार मुख्य मंत्री 26 जनवरी यानी करतंतर दिवस पर धोजा रोहन नहीं करेंगे सीम बादल को गुरु नगरी अमरिस्सर में ज़ंडा फैराना था, लेकिन खराब स्वास्त के चलते फैसला टाल दिया गया पताया जा रहा है कि उनकी जगह कैबिनेट मंत्री बिक्रम सिंग मजी थिया ज़ंडा फैराएंगे डाक्टरों ने उन्हें छाती में दर्द और घबराहट महसूस होने के मद्दे नजर कुछ दिनों के लिए पूरी तरह आराम करने के सलाह दी है डाक्टरों की एक टीम ने सीएम को निगरानी में रखने का फैसला किया है लेकिन सीएम के सभी टेस्ट पूरी तरह समान्य है इस बीच रव्युआर को राष्टपती ओलांद के स्वागत के लिए चंडीगर पहुंचे पीएम मोदी ने अपने शेडियूल से कुछ वक्त निकाल कर सीएम बादल से पीजी आई में मुलाकात की पीएम मोदी ने सीएम से करीब 10 मिन्ड बाद चीत की और उनका हाल चाल जाना हरियाणा के मुख्यमंत्री में नोहरलाल खट्र ने भी पीजी आई में भरती सीएम बादल का हाल चाल जाना आपको बता दें कि मुख्यमंत्री प्रकाश सिंग बादल नवा शहर जिले के उड़ापड गाउं में संगत दर्शन कारिक्रम के लिए गये थे जहां सारा दिन वह कडाकी की ठंड के बावजूत लोगों से मिलते रहे और शाम के वक्त उन्हें हलका बुखार छाती में दर्द और सांस लेने में कुछ तकलीफ हुई जिसके बाद उन्हें ततकाल एक निजी अस्पताल में ले जाया गया जहां उन्हें प्राश्मी कुप चार के बाद पीजी आई में भरती कराया गया फिलाल सीयम की सेहत में सुधार हो रहा है लेकिन डाक्टरों ने उन्हें आराम करने के सलाह दी है बीरो रिपोर्ट जी मीडिया और इस वक्त लुध्याना से बड़ी ख़बर है यहाँ पर सुभाश नगर इलाके में कॉटन फैक्टरी में आख लगी है और इस आख की वज़े से वहाँ पर अफ्रा तफ्री मज़ गई है दस दमकल की गाड़ियां मौके पर मौझूद है आख लगने के कारणों का फिलाल पता नहीं चल पाया है लेकिन यह बड़ी ख़बर है सुभाश नगर इलाके में कॉटन फैक्टरी में आख लगी है लुध्याना में और दमकल की दस गाड़ियां मौके पर मौझूद है दस गाड़ियां मौझूद है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कितनी बीशन आख पोगी नवीन शर्मा हमारे सयोगी फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं नवीन कैसे लगी है आख दिखिए शर्मित यह जो इलाका है पूरा का पूरा यह लुध्याना का शुभाश नगर और मायापुरी के बीच में पड़ता है और एक जो घर हैं उनको भी नुकसान पहुचा और अभी जो गाड़ियें हैं दमकल विवाद की वो मौके पर है आग पर काबू पाने की कोशिश कर दिया पर अभी आग बुजाई नहीं जा सकी और थोड़ा इसको वक्त लगेगा पर आग के जो कारणों का जो अभी पता नहीं च शुक्रिया हमारे साथ जोडने के लिए नवीन शेर्मा आगे बढ़ते हैं हिमाचल की बात करते हैं पीएम मोधी को लेकर सीएम बीर भद्र सिंग बतले बतले हुए नजर आए हैं मुख्यमंत्री वीर भद्र सिंग ने केंदर की मोधी सरकार की तारीव की है उन्होंने का क केंद्र की तरफ से हमाचल को भरपूर मदद मिल रही है और किसी भी तरह की कोई कमी नहीं की जा रही केंद्र की मोधी सरकार पर तीखा हमला बोलने वाले हमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पीर भद्र सिंग के तेवर अचानक बदले-बदले दिखाई दे रहे हैं सीबी आई की रेट के बाद केंद्र पर बदले की भावना से कारवाई का आरोप लगाने वाले सीअम अब कह रहे हैं केंद्र से उन्हें मदद मिल रही है धर्मशाला के नूरपूर में जनसभा को सम्मोधित करते हुए CM ने ये भी कहा कि केंद्र को हिमाचल प्रदेश का सहयोग जारी रहेगा क्योंकि ये हिमाचल प्रदेश के हित में है हाला कि CM ने इसे अपना हक भी बताया और कहा कि हिमाचल को मदद देना एक समबैधानी का धिकार है दरसल CM जानते हैं कि केंद्र से टकराओ की नीती ठीक नहीं है क्योंकि अगर ऐसा होता है तो इससे नुकसान हिमाचल प्रदेश को ही होगा बिकास के काम अटकेंगे और शायद यही बज़ा है केंद्र को लेकर CM के तेवर अब नरम पड़ गए है श्री गोपाल पूरी व्री मीडिया धर्मशाला को प्रभावित कर रहे हैं और इस मुद्धे को भी BJP आने वाले विधान सभाग सत्र में उठाने वाली है साथी नूरपूर के पूर्व विधायक राकेश पठानिया ने भी आरूप लगाया कि कॉंग्रिस सरकारी खर्च पर अपनी राशनीती को चमकाने में लगी है वहीं BJP की इस बयान बादी पर CM वीर भदर सिंग ने पलटवार किया कहा कि BJP को तो अभी से ही चुनावों का डर सताने लगा है उनके इस दोरे का चुनावों से कुछ लेना देना नहीं है उन्होंने इसे अपना नियमित दोरा बताया जो की हर साल जन्वरी महीने में किया जाता है और विपक्ष के सारूप पर CM ने पलटवार किया और फिलहाल बुलेटन में इतना ही नमस्कार